नमस्कार, SBT News में आपका स्वागत है और पेश है इस वक्त जोधपुर बीकानेर जिले की बड़ी खबरें। भ्रष्टाचार निरोधक ब्यूरो ने जोधपुर जिले के शेरगढ़ के सूचना सहायक रविंद्र लखारा को बीस हजार रुपए की रिश्वत लिए जाने के आरोप में गिरफ्तार किया। उसके साथ एक बिचौलिया रामू राम मेघवाल को भी पकड़ा गया है। ई मित्र से आधार कार्ड बनवाने वालों के 60% कमीशन की मांग ई मित्र संचालक से की जा रही थी। ब्यूरो के एएसपी दुर्ग सिंह राजपुरोहित ने बताया कि शेरगढ़ में IT केंद्र पर लगा सूचना सहायक रविंद्र लखारा आधार कार्ड पर सात प्रतिशत के हिसाब से कमीशन की मांग कर रहा था। शिकायत पर ट्रैप की कार्रवाई की गई। भ्रष्टाचार निरोधक ब्यूरो बीकानेर के एसपी डॉक्टर गगनदीप सिंगला ने कहा कि भ्रष्टाचार को लेकर सरकार की जीरो टॉलरेंस की नीति को बीकानेर में भी बखूबी लागू किया जाएगा। पद संभालने के बाद मीडिया से बातचीत में डॉक्टर सिंगला ने कहा कि भ्रष्टाचारियों पर नकेल कसने में कोई कसर बाकी नहीं रखेंगे। भ्रष्टाचार के संगीन व बड़े मामलों को केस ऑफिसर स्कीम के अंतर्गत लेकर आरोपियों के खिलाफ सख्ती से कार्रवाई की जाएगी। भारत फ्रांस वायुसेना का संयुक्त युद्धाभ्यास डेजर्ट नाइट 21 बुधवार से शुरू होगा। मंगलवार को यहां फाइटर जेट मिराज व राफेल के पहुंचने का क्रम शुरू हो गया है और वहीं अन्य साजो सामान को लेकर सबसे बड़ा मालवाहक ग्लोब मास्टर जोधपुर पहुंच गया है। गत वर्ष एयरफोर्स में शामिल किए गए फ्रांस निर्मित फाइटर जेट राफेल को भारतीय पायलट्स पहली बार किसी युद्धाभ्यास में आजमाएंगे। बीकानेर शिक्षा विभाग में कार्यरत सैकंड ग्रेड शिक्षकों को पदोन्नति मिल गई है और इसके लिए विभाग की ओर से दो दिन की काउंसलिंग की गई। माध्यमिक शिक्षा निर्देशक सौरभ स्वामी के अनुसार इस दौरान माध्यमिक विद्यालयों के लिए प्रधानाध्यापक बनाए गए हैं, उनको पदस्थापन किया गया है और इसी तरह अंग्रेजी, हिंदी, भूगोल, संस्कृत और बायोलॉजी विषय के अभ्यर्थियों के व्याख्याता पद पर पदस्थापन के लिए काउंसलिंग की गई। कोविड वैक्सीनेशन के प्रथम चरण के तीसरे दिन मंगलवार को जोधपुर जिले के नौ सेंटरों पर कुल लक्षित आठ सौ इक्यासी लाभार्थियों में से सात सौ इकहत्तर का वैक्सीनेशन किया गया। आरसीएचओ डॉक्टर कौशल दवे ने बताया कि तीसरे दिन कुल सत्तासी फीसदी लाभार्थियों का टीकाकरण किया गया। बीकानेर जिले के सातों विधानसभा क्षेत्रों में अब सोलह लाख चौसठ हजार पांच सौ पिचपन मतदाता हो गए हैं। मतदाता सूचियों के विशेष संक्षिप्त पुनरीक्षण कार्यक्रम के तहत मतदाता सूचियों का अंतिम प्रकाशन किया गया है। जिला कलेक्टर नमित मेहता के अनुसार 20 नवंबर 2020 से 18 जनवरी 2021 तक अंतिम प्रकाशन में चौवालीस हजार निन्यानवे नाम जोड़े गए हैं, जिनमें से तेईस हजार चार सौ सत्तालीस पुरुष व बीस हजार छह सौ पच्चीस महिला मतदाता है। जोधपुर के जिला चिकित्सालय पावटा में स्वास्थ्य सुविधाओं के विस्तार के लिए अस्पताल से सटे कृषि कार्यक्रम परिसर की भूमि पर भवन निर्माण का काम शीघ्र शुरू हुआ। मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने इसके प्रथम चरण के निर्माण कार्यों के लिए पच्चीस दशमलव आठ करोड़ रुपए के प्रस्ताव को वित्तीय स्वीकृति दी है। गहलोत ने इस संबंध में वित्त विभाग के प्रस्ताव को मंजूरी देते हुए पांच करोड़ रुपए की राशि का वर्तमान वित्तीय वर्ष में ही उपयोग करने के लिए सहमति दे दी है।
भुजिया, कचौरी, पकौड़ी, नमकीन आदि बनाने वाले व्यापारी तेल को तीन बार से अधिक नहीं उबाल सकेंगे। इसके लिए केंद्र सरकार ने स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्रालय के अधीन भारतीय खाद्य संरक्षा एवं मानक प्राधिकरण के नियमों की सख्ती से पालना के निर्देश दिए हैं। जोधपुर के डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन आयुर्वेदिक विश्वविद्यालय राजस्थान का चतुर्थ दीक्षांत समारोह वर्चुअल मोड पर आयोजित हुआ। राज्यपाल एवं कुलाधिपति कलराज मिश्र ने इस समारोह की अध्यक्षता की। उन्होंने वर्चुअली प्लेटफॉर्म पर डिजिटल तरीके से उपाधियां प्रदान की। चिकित्सा मंत्री डॉक्टर रघु शर्मा विशिष्ट अतिथि के रूप में उपस्थित रहे। समारोह में विभिन्न पाठ्यक्रमों के नौ सौ उनचास विद्यार्थियों को उपाधि प्रदान की गई। जोधपुर में गीता भवन रोड स्थित विनायका अस्पताल में मंगलवार को एक बार फिर प्रदर्शन किया गया। करीब साढ़े पांच माह बाद पहले यहां चिकित्सकीय लापरवाही से हुई बच्चे की मौत के बाद परिजनों ने फिर यहां प्रदर्शन किया। उनका आरोप था कि अस्पताल प्रशासन झूठे प्रचार प्रसार से आमजन व मरीजों को ठग रहे हैं। अस्पताल में मंगलवार को पथरी जांच का शिविर लगाया गया था। सिख धर्म के दसवें गुरु गुरु गोविंद सिंह की जयंती जोधपुर में बुधवार को श्रद्धापूर्वक और उल्लास के साथ मनाई जाएगी। गुरु गोविंद सिंह जी के प्रकाशोत्सव के उपलक्ष्य में मंगलवार को सिख, पंजाबी और सिंधी समाज की ओर से प्रभात फेरी का आयोजन किया गया। जोधपुर यातायात पुलिस व परिवहन विभाग के संयुक्त तत्वाधान में चलाए जा रहे राष्ट्रीय सड़क सुरक्षा माह के दूसरे दिन मंगलवार को शहर में कई स्थानों पर कार्यक्रम आयोजित किए गए। यातायात पुलिस कर्मियों ने यातायात नियमों का पालन करने वाले वाहन चालकों को फूल देकर सम्मानित किया और इसके साथ ही प्रदर्शनी लगाकर यातायात नियमों से संबंधी पैम्पलेट्स भी बांटे गए। जोधपुर के सीमा सुरक्षा बल के प्रशिक्षण केंद्र में लगे हेड कांस्टेबल की शारीरिक दुर्बलता का फायदा कुछ शातिरों ने उठा लिया। फर्जी डॉक्टर बनकर एक महिला सहित दो अन्य ने इलाज के नाम पे दो लाख रुपए से ज्यादा की ठगी कर ली। पीड़ित बीएसएफ हेड कांस्टेबल ने अब मंडोर पुलिस थाना में यह केस दर्ज करवाया है। जोधपुर रेल मंडल के गडरा रोड रेलवे स्टेशन के नजदीक भारत पाक युद्ध में देश के लिए शहीद हुए रेलवे कर्मचारियों की याद में शहीद स्मारक बनाया गया है। स्मारक का उद्घाटन उत्तर पश्चिमी रेलवे के महाप्रबंधक आनंद प्रकाश ने किया। इस अवसर पर जोधपुर मंडल रेल प्रबंधक गीतिका पांडे तथा बीएसएफ के डीआईजी गुरपाल सिंह भी उपस्थित थे। जोधपुर में पीजन्स फ्लाइंग क्लब एवं सर्वर पेइंग द्वारा आयोजित पीजन्स फ्लाइंग प्रतियोगिता का समापन पुरस्कार वितरण समारोह के साथ हुआ। प्रतियोगिता में अलग अलग क्षेत्रों से आए कबूतर पालकों द्वारा कबूतरों की उड़ान भराई गई और कई प्रतियोगियों के कबूतर तय समय से पहले ही अपने अपने प्रतिष्ठान पर उतर गए। समय सीमा समाप्त होने तक कई प्रतिभागियों के कबूतर आकाश में उड़ते रहे और उनको सामूहिक विजेता घोषित कर दिया गया। फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही और फिर हाजिर होंगे तमाम बड़ी खबरों के साथ।
SBT News के वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन पर क्लिक करें। धन्यवाद।